अंतर राश्ट्रिय युवा विद्वान, जैन दर्शन में युनिवर्सिटी टॉप व गोल्ड मेडलिस्ट, जैन सिद्धान तेवं नयाय विशयों को सरलता से समझाने वाले USA, England, Australia आदी अनेक देशों में जैन धर्म की महती प्रभावना करने वाले पंडित टोडर्मल पुरसकार युवा विद्वत रत्म आदी अनेक पुरसकारों से सम्मानित मूर्धन्य विद्वान, डॉक्टर संजीव कुमार गोधा, जैपूर द्वारा जानिये, धर्म का मर्म मूर्म आदी अनेक पुरसकारों से सम्मानित मूर्म आदी अनेक पुरसकारों से सम्मानित मूर्म आदी अनेक पुर्म तुरी उपाद्याए साजू सर्वन हर्थ के प्रकाशी मांगे ही के उपकारी हैं तिन को स्वरू पे जाने रागते भरी जो भक्ती काये को नमाई तो ती को उचारी हैं दन दन तिन नहीं ते काज सब आजे बहे कर जोन बारे बारे बंदना हमारी हैं मंगर कल्यान सुख ऐसो हम चाहते हैं ओ मेरी ऐसी दशा जैसी तुम दारी है क्षत्र चुड़ावणी नावक इस ग्रंत के आजार से अपनी यहां चर्चा चल रही थी जगत के स्वरूप को यहां बतलाया जा रहा था दो बाली गाएं गुणमाला और दूसरी सुर्मंजरी इन दोनों में हुए दिवात को लेकर जो प्रसंदा आगे बढ़ा और फिर अचानक क्या हुआ कि वापस घर नोटते समय कोई एक हाथी उपाहल हो गया और सब जगे होड़ंग मचाने लगा तो जो वसंत उत्सव का मेला लगा हुआ था इस वसंत उत्सव के मेले में गुणमाला को सभी लोग छोड़ कर इधर उधर भाग गए उसकी नोकर चाकर भी उसके परीजन लोग भी इस बात को यहां बताते होए जगत की स्वार्थ व्रत्ती को यहां बतलाया गया था यह जगत कितना स्वार्थी है इस स्वार्थी जगत में कोई किसी का साथ नहीं देता नोकर चाकर आदी भी यह सब साथ छोड़ देते हैं इसलिए वास्तव में तो तत्व ज्यान का विचार ही शान्ती और समाधान देने वाला है वही सहायक है जगत में कोई शरण नहीं है जगत के इस स्वार्थी स्वारुक का विचार करके भी यदि जीव धर्म मारत में ना लगे तो इसका सच्चा आर्थी है समझना चाहिए कि इसने स्वार्थी जगत के स्वरुक का विचार किया ही नहीं है मोह हावी है हमने ऐसी भी चर्चा की थी कि जिनके ग्यान हावी होता है चित्त में उनका मोह नश्ट हो जाता है और जिनका मोह हावी होता है वे ज्ञान शुन्य हो जाते है ये सब चर्चाएं पीछे यहाँ हमारे पंचकल्यानक में जाने के पहले यहाँ चली थी वहाँ भी गौर्ज आमर में हुआ पंचकल्यानक रोजाना प्रहुशन भी हुए बहुत सुन्दर आयोजन रहा वहां का देखिए पुन्य पाप कर्म के पुन्य पाप कर्म के उदे की विचित्रताओं को यहां बता रहे हैं 227 नमबर पीज से हम बात को आगे बढ़ाते हैं धाय की सच्ची स्वामी भक्त यहां से 31 नमबर का यह है श्लोक है करत्वाताम प्रष्ठतो धात्री काचि रस्थाद्र्यावःं हतायाम यतह पूर्वं कन्ययम हन्यतामिती कोई धाय इससे पहले मेरे हत हो जाने पर पश्चात इस कन्या को मारना यह कहकर और गुणमाला को पीछे कर दया भाव से खड़ी हो गई धाय थी वहाँ स्वामी भक्त थी धाय तो हम जानते ही हैं इतिहास में पन्ना धाय प्रसिद्ध हैं अमारे यहां रायस्थान की जो मा के ना होने पर बच्चे का पालन पोशन करे वो धाय तो वो धाय ने गुणमाला को तो पीछे किया और स्वयम आगे हो गई कि यदि मरना ही है तो गुणमाला के पहले मैं मरूंगी और उसके बाद में उसका कुछ होगा जो होगा एक स्वामी भक्त गाय ने गुणमाला की रक्षा के लिए अनुपम धैरे और साहस का परीशे दिया वह यह कहती हुई की हाती सबसे पहले मुझे मारेगा फिर इस कन्या गुणमाला को गुणमाला को अपने पीछे चिपा कर बड़े धैरे और साहस के साथ खड़ी हो गई देखो आप यह ऐसी हिम्मत यह कहरें मित्र का सक्चा स्वनुप है कौन सक्चा मित्र है कि जो ऐसी कजिन परिस्टिती में प्रतिकूल परिस्टितियों में साथ छोड़ करके न भागे जो साथ देवे वो मित्र और जो साथ छोड़ देवे वो मित्र नहीं है और और जो कुछ भी हो मित्र तो नहीं है सम दुख सुखा एवे बंदवो हत्र बांदवा दूता एव क्रतांतस्य द्वंद काले परामुखा निश्चे से इस संसार में समान हैं दुख और सुख जिसके ऐसे बंदू ही मित्र कहलाते हैं और जो विपत्तिकाल में साथ छोड़ कर दूर भाग जाते हैं वे यम के दूते ही हैं हम क्या कहें ये नीतिकारों की नीतियां है ये जैन आच्यारियां के माध्यम से ये नीतिकारों की इस नीति को यहाँ प्रस्तुत किया गया है ये कह रहे हैं ये संसार में जो जिनके सुख दुख समान हैं वो मित्र हैं यह मित्रत्व का लक्षण है आपके दुख में दुखी और आपके सुख में सुखी वो आपका मित्र मनें समानता जहां दिखाई देवे हैं वो मित्रत्व का लक्षण है और जहां समानता नहों है वो कैसे मित्र वो तो शत्रु ही है और शेत्रू क्या इन्होंने साफफ कह दिया यहां युम के दूत में क्रतांत से हैं किये हुए का सब का अंत कर देंवाले क्रतांतस से उसका अंत कर हमारी विपत्ती में जो हमारा सहयोग नह करे वो कैसा हमारा देखिए सरलार्थ सुख में सुखी और दुख में दुखी होने वाले साधर्मी ही सच्चे मित्र और बंदू है मित्र भी है बंदू भी है आपत्ती आ जाने पर साथ छोड़ कर भाग जाने वाले लोग तो मानो सा रक्षात यम के दूत हैं विशेशार्थ मदून मत्त हाथी द्वारा मारे जाने के भैसे लोग आपत्ती के काल में गुण माला को अकेला छोड़ कर भाग गए वे यम के दूत के समान ही हैं जिस धाय ने अपने प्राणों की परवाह ने करते हुए गुण माला की रक्षा की वे वास्ताओं में सच्ची धाय, साधर्मी, मित्र, बंदू, जो कुछ भी कहो वे सिद्ध होती है ऐसे प्रसंगों पर ही शत्रू और मित्र की सच्ची पहिचान होती है यह तो जगत में प्रसिद्ध है बात कि संकट के काल में ही आदमी की परिक्षा होती है जब तक अच् में खड़ा हुआ हो वो आपका सच्चा साथी है वो आपका मित्र है और परिक्षा ऐसे ही समय पर होती है देखो धनवान वैबार संपन्न लोगों के आसपास में घूमते होए तो बहुत लोग दिखते हैं लेकिन वो संपन्नता चली जाए तब कितने लोग साथ हैं यह बत कितने लोग साथ खड़े होते हैं वो ही साथ खड़े होंगे जो सच्चे साथी थे बागी सब भाग जाएं यह जगत का स्वरूपी इसी तरह का है गर में परिवार में आसपडोस में अपने परिवार जनों में सब में इस वात को देखा जा सकता है कि जब हमारे उपर किसी यक्ति के साथ देने की अपेक्षा तो होती नहीं है ज्यानियों को क्योंकि उनको सच्चा साथ देने वाला अपना स्वरूप दिखाई देता है उन्हें सच्चा साथ देने वाला अपना आत्म स्वरूप दिखता है वो साथी हैं जो प्रत्यक परिस्तिती में अपने उपयोग को इस्तिर रखाता है अपने चित्त की चंचलता को रोकता है अपने आकुलता को मिटाने में सहीयोगी बनता है वो सच्चा मित्र है ना बाकी तो यह परियाएं और परिस्टितियां, यह सब तो प्रतीकूली है यह हमारे मित्र कैसे हो सकते ? क्योंकि यह कोई भी साथ देने में समर्थ नहीं है मैं आपसे पुछता हूँ, अनुकूलताएं भी बहुत हो अभी व्यक्ति की बात मत करो अभी परिस्तिती की भी बात करो व्यक्तियों में तो मित्र शत्रू खोजते हैं हम लेकिन परिस्तितियां भी तो ऐसी होती है जो परिस्तितियां आपको मोक्ष मार्ग में कखम बढ़ाने से रोकने वाली हो यदि वे परिस्तितियां रोकने वाली हैं तब तो यम के दूत के समान हैं ही और यदि वे परिस्तितियां अनुकूल हैं तो भी वे मित्र नहीं हैं क्योंकि वे हमारे आत्म कल्याण में क्या सहयोग करने वाली तो इसलिए उन उन परिस्तितियों से द्रश्टी हटाएं और जो सच्चा मित्र अपना अनंतुगुन संपदा स्वरू स्ववाव इस देह देवाले में विराजवाने हैं उसका अवलम्मन लेवें तो सच्ची पहिचान वोगी ये मित्र और शत्रू की सच्ची पहिचान की चर्चा की है यहां पॉन्य पाप कर्म के उदे जन्ने हैं परिस्ति पीछे दोश लूप पीछे यही तो बात कई थी अपना ही है इसलिए अपने ही उदे का विचार करके घ्यानी जीव शांत रहते हैं जीवंदर कुमार द्वारा गुण वाला की रक्षा स्वामी परिण तंबीक्षे करेणं तंव्य वारयत स्वापदं नहीं पश्यंती संते परार्थ तर पराहा देखिए जीवंदर कुमार ने दातों के से प्रहार करते हुए उस हाथी को देखकर हड़ा दिया निष्टे से दूसरे मनुष्यों के उतकार करने में तत पर सज्जन पुरुष अपनी आपती को नहीं देखते हैं ये गुणवाला को बचाने के लिए बीच में जीवंदर आ गए दाय का तो जो हुआ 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 कि दातों से प्रहार करते हुए हाथी की चर्चा करें दातों से प्रहार करते हुए हाथी को हाथी के लिए गाय जो हाथी जो दात से प्रहार करता है न हाथी अपने दातों से प्रहार कर रहा था उसको जीवंदर कुमार ने हटा दिया परूपकार में तदकर सज़्जन पुरुश परूपकार करते समय अपनी आपत्ती का विचार नहीं करते यह विचार नहीं किया कि मेरा क्या होगा अतेव अपने दातों से तिर्चा प्रहार करने वाले उसाथी को जीवंदर कुमार ने अपने साहस और सामर्थे से दूर बगा कर गुण माला के प्राणों की रक्षा की तो यही होना था ऐसा ही हुआ है देखिए आप यह कह रहे हैं कि ज्यानी करमबद का विचार करेगा जो होना था वही होगा तो क्या दिक्त है उसमें करेगा विचार लेकिन इसका अर्थ पुरिशार्थ ही नहीं हो जाएगा यथा यूग्य पुरिशार्थ भी करेगा यथा यूग्य पुरिशार्थ करते हुए भी बनी हुई परिस्तिती चाहे वो अनुकूल बने चाहे प्रतिकूल बने समता वहाव को धारन करेगा क्योंकि काम तो वही हुआ है जो होना था क्योंकि अनेक प्रेयत्म और पुरिशार्ट करने के बावजूद भी परिस्क्ति प्रतिकूल बन सकती है जीवंदर के अशुब कर्म के उदे में वहाथी हावी हो जाता लेकिन वह वैसा था नहीं न वैसा होना नहीं था उदे तो अच्छा चली ही रहा था उदे अच्छा नय चल रहा होता तो हम आज आपके बीच में यहां नहीं आते मतलब वह ट्रेन छूट जाती हमारी मारे कल दोपेर में आए ना हम तो बहुत प्रतिकूल हो गई थी परिस्टिती हम वहां से निकले और निकलने पर गौर जामर से निकले सागर आना था बीच में दल्पत्पर वालों ने बुला लिया हम लोग साथ-ाथ लोग थे और बहुत सामान था और गाड़ी पर लगीश बंदा था बहुत भरिस्टिती ऐसी थी कि वह जाना कठिन था फिर भी उन्होंने बुलाया अगरे किया समय भी था तो हम चले गए उस तरह बीच में आदे गंटे की दूरी स्टेशन से मंदिर देखने के लिए वहां से जब लोटे रात को साड़े बारा की ट्रेन थी और क्यारा बजे निकले और सफर था करीब करीब पौन गंटे का सामान बहुत था कि समय से पहुंच जाएंगे बीच जंगल में रास्ते में गाड़ी आदा गंटा चलने के बाद खड़ा होई डीजल पेट्रूल ख ट्रेन दिख रही है और राइट टाइम दिख रही है और इदर से कोई व्यवस्ता नहीं है कोई कोई सायूग की कुई अपेक्ष्या कुछ नहीं थी और फिर वह वापस उदर फोन किया उदर से अरेंजमेंट रोन ने गाड़ी का किया वह दोड़ते गाड़ी लेकर के फिर आदा सामान छोड़ा आदे बेटे भरे गाड़ी बिलकुल राइट टाइम थी और इतनी संभावना ही नहीं थी क्योंकि आपका गूगल तो यह दिखा रहा था कि आपको पॉन गंटा लगेगा पहुंचने में यहां से अभी भी पहुंचने में पॉन गंटा लगेग और कुली वहां होगा नहीं और रात को साड़े बारा बजे की ट्रेन है और राइट टाइम है और क्या हो सकता है बताओ अधर सारा सामान लगेश बंदा हुआ था नई गाड़ी भी आजाएगी तो लगेश को उतारना उसको दूसरी गाड़ी पर बांधना उसमें आदर गंटा लग जाएगा कुछ भी नहीं हो सकता है फिर भी वह सहीयोग करने वाले थे दलपतपुर के लोग थे वह आए वहा बड़ी गाड़ी दस लोगों के बैठने योगी गाड़ी फिर सामान उसके अंदर कितना वरा जाए और फिर कैसे गाड़ी चलाई उन्होंने वह स्टेशन पहुंच आया पहुंच करके जब वो ब्रिश पर चड़ रहे थे तो गाड़ी दमाना होई तो फिर वो सर्वेंट को दोड़ा है और दोड़ा करके चैन खेची उसने चैन खेची चैन खेच करके उसमें बैठे कितने अभी तो आधे लोग तो उपर तक पहुंचे हैं आधे नीचे ही हैं अभी तो गाड़ी से उतर रहे हैं सामान उतर रहे हैं तो चैन खेचने के ब चलती हुए गाड़ी को रोकी पहले पिर चैन खेचने के बाद में फिर बैठे आदे लोग चड़े आदा सामने जो डिबा दिखा उसी में टिकेट ते एसी के और बैठे उसमें सामने जो दिख रहा था और फिर चल गई चलते चलते फिर दुवारा चैन खेची और फिर सब बैठ गए और बैठ का गए वो जहां जो डबा था न सामने एस सेवन सेकिंड एसी के टिकेट थे बीच में बंद रहता है वो रात को साड़े बारा पोण बज़ गया था वो आदा एक गंटा वहां खड़े रहे फिर उसके बाद में वो टी से आया बीच में दो मेहने पहले उन्हें विकल पर नहीं किया कि वह लिए भी नहीं हुआ होगा वो टीकेट इंटरनेट से बना हुआ आप लिए इसका रिफंड आप पहुंच जाएगा आपके अकांट में और इस आपके पास तो टीकिट ही नहीं बिना टीकिट आये हैं जो भी हुआ जैसा भी बैट भी गए शीट भी मिल गई टिकेट भी बन गया और आ भी गए यहीं वो ट्रेन नहीं मिलती तो कल तो आते ही नहीं दोपेर में जो कल पहुंचे यहां तो पहुंची नहीं सकते थे पर noi next train भी कहना सी मिलती अच लोगों की टिकित नहीं नहीं होता फिर कल रात को तो फिर आज दो पेर में आते ओ और सब दो नो सब जो भी विए विवखी handsome उसoby बनती लेके इतना पापक होasına नहीं था तो कुछ नहीं हो सकता था फिर तो रात को एक बजे आप कुछ भी नहीं कर सकते थे फिर तो वो ले जाते साधरमी लोग कहां फिर गंटे दूरी पर वो ले जाते लिए वो भी आ गए दे गए सब कहां से रात को डाई बजे पहुंचे फिर वो अपने घर छोड़ करके कुली परिस्ते के पास मिलेगी कोँ से रात को बारा बजी वह गाहों चौटा सा उस गाहों में कोई नहीं पुदो पड़ासी सामने मंदर के सामने कोई रहता था किसे वहां से किसी की गाड़ी मांगी फिर पूछी हम से आप कौन सी गाड़ी में हैं कितने लोग हैं कितना सामान है वह आ जाएगा कि नहीं आजाएगा वह सब परिस्तियां दो डाई गंटे का जो में अब बड़ा ऐसा शंकल्प विकल्पों में भी था लेकिन हम यह कह रहे हैं अब ज्यानी जी वैसे समय में क्या करेगा बोलो जाएगा कि नहीं जाएगा कि यह सोच करके बेढ़ जाएगा यह करना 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 यह बात पर यह चल रहे हैं नहीं करें हैं इतना प्रयास करने के बावजूद भी तो पिर इस बात का विचार करते कि ऐसा ही वह गवान के ज्ञान में जलक रहा था जह नहीं मिली तो नहीं मिली कोई बात नहीं तो शांती से रहते उसमें आकुलता नहीं करते इंचन नहीं करते चैन के पहली बार चल दी चैन खेची तब तो हम उपर थे पुलिया पर हम पुलिया पर थे वो पुलिया के पीछे थे आधे लोग सर्वेंट था एक साथ में उसको दोड़ा करके काई उस चलती ट्रेन में जा करके और चैन खेच दे तो एक बार खेच दी फिर दो मिनिट से जादा रुखती नहीं है उसमें और तब दर तो इतने लोग पहुंच पाते छोटे-छोटे बच्चे भी थे साथ में दो चोटे बच्चे थे साथ में तो यह तो आपने इतना प्रेश्ण कूछा कि ज्ञानी जीव तो शांत रहेगा ज्यानी जीव क्यों करेगा अब गु ज्यानी का अर्थ क्रेंभद पर श्रद्धा करना इतना मात्र नहीं है में अ watt집 यह साथ कि ज्ञानी जीव पॉर्शार्त के आपने पहलें परिषारत को जानते हैं कि यह पॉरिषार्त भी क्रमबद हैं और अनेयक पॉरिषार्त करने के वावावजूत भी भवितव्य तान जैसे रुक गई कि वो आगए इस वज़े से मिल गई कि हमारे पुन्य का उदे था इस वज़े से ट्रेन मिल गई कि उसने दोड़ करके चेन खेश दी ये सारी बातें तो कहना हो सो कहो लेकिन काम तो वही हुआ है जो भगवान के ज्यान में जलग रहा था और जो होना था अब पांच संभाई मिलते हैं या नेक कारण होते है उनका निमित बनना था इनका उदय होना था इनकी फरिस्क्रिस्टिती बननी थी सबकां उदय इस तरे का था योग इस तरे का था आदे सामान को भाल रुकना कि इसा परमान कप कहां से कहां कितना कैसा परिणमन करेगा यह उसकी योगिता पर दिरबर करता है यह आपके हाथ में नहीं है इस बहुत सह है वह यह इस्टिती ज्ञानियों को रिजय में वह सहजता होती है जीव अदरकुमार के भी यह सहजता थी जो जाएगा यदि प्राण निकलने का काल आही गया होगा तो निकल जाएंगे और यही तो विचार किया था पीछे सेठ ने भी क्या नाम था सेठ का गंदोत करते हैं श्रीदर्व श्रीदर्व श्रीदत्व श्रीदत्व सेठ अभी से मत बूलो भाई श्रीदत्व सेठ नाव तूट गई उसकी और क्या विचार करने लगा भोलो अब तो प्राण निकल जाएंगे यह जाएंगे जीवन पूरा होने का कान यदी आगया होगा तो बचाने में कोई समर्त नहीं होपाएगा और जीवन यदी शेष होगा तो यह नाव भी कुछ नहीं बिगाड पाएगी आयो यदी शेष होगी हाथ पाउं तूटें चैजीवन पूरा हो ग्यानियों के हिरदय में परोपकार की भावना तो सर्वोपरी रहती है। माने वे ऐसे परोपकार करने के प्रसंग में हिता हिता विचार नहीं करते कि हमारे साथ में अपने उपर क्या आएगा केतना बड़ा संकforce आ जाएगा ये विचार नहीं करते अग्यानी भी विचार नहीं करता देखना दो तरह की बातें कहता हूं ग्यानी जीव परोपकार की भावना से दूसरे के उपकार के काल में अब परिस्तिती अनुकूल बनेगी के प्रतिकूल बनेगी ये विचार किये बिना सहीयोग करने के लिए तत्पर हो जाते हैं ग्यानी और अग्यानी जीव लोव लालच अभिमान यार हो जाते हैं कि भला होगा कि बुरा होगा इसका विचार किये विना अग्यानी भी अग्यानी भी इस बात का विचार नहीं कर रहा है कि मैं जो ये मायाचार चल कर रहा हूँ इससे मेरा क्या आइत हो सकता है इसको विचार किये विन मायाचारी में तत्पर है और ग्यानी जी उपरोपकार में तत्पर है अग्यानी दूसरे का बुरा करने में तत्पर हो जाता है जबकि सच्चाई है कि अग्यानी द्वारा दूसरे पर किया गया उपद्राव और संकट वो दूसरे के ऊपर नहीं वो उपर संक्ट कर रहा है अपने पाप परिश्टति तो उदे आधीन है शरीब की जो इस्तिति होगी वह शरीर की होगी मैं शरीर का करता धरता नहीं हूए सामने आगे बचाने के लिए देखो आप दातों को तिर्चा कर दिया और प्रहार करने वाले हाती को जीवंदर कुमार ने साहस से अपनी सामर्चे से दूर भगा कर गुणवाला के प्राणों की रक्षा की संसार में सज्जनता शाश्वत देखो आप गजब बात कह रहे हैं बले ही सारी दुनिया कितनी भी चर्चा करे आज के समय में सज्जनता बची नहीं हैं लोगों में दया नहीं हैं लोगों में करुणा नहीं हैं कैसे स्वार्थी लोग हैं सारे जगत को आप वली कोस्ते रहो आज पास में चार लोग मिलकर कितनी भी ऐसी चर्चा करते रहो इसाफ जगत में तो दया बची नहीं है करोना बची नहीं है सज्जनता बची नहीं है आज तो सज्जनता मिलेगी कहां इस काल में कौन सज्जन सज्जन मिलते ही सज्जन है कौन इस तरह की बातें करने वाले लोग बहुत मिलते हैं लेकिन उसके बावजूद भी ये पंचम काल के मुनी ये वादिप सिंग सुरी कौन से काल के है ये पंचम काल के मुनी है इसी पंचम काल के ये क्या कह रहे हैं कि सुनो सज्जनता शाश्वत है इसका मतलब है ये सज्जनता कभी खतम नहीं होती इस सज्जनता को मिटाया नहीं जा सकता इस सज्जनता का अंत नहीं किया जा सकता इस सज्जनता को नश्ट नहीं किया जा सकता ये शास्वत है ये सज्जनता ये शास्वत है आप काल को मत देखो आप दुनिया को देखो दुनिया बहुत बड़ी है चटा काल आपके घर में आये तो हम क्या करें आपके घर में सज्जनता ना हो तो हम क्या करें इतने से एरिया में सज्जनता शाष्वत है जैसे मुक्ती का मार्ग सदा शाष्वत है मुक्ष्ट का मार्ग कभी बंद नहीं होता अब आप कहोंगे चटे काल में कि तुम रखो तुमारा चटा काल हमें कुछ उससे मतलब नहीं मुक्ती का मार्ग कभी बंद नहीं होता काल से घंडित नहीं है सज्जनता कभी खतम नहीं होती सज्जनता तो है किसी व्यक्ति विशेश के रिदेंगे नहीं है सज्जनता वो अलग मेटर है आपके आजपडोसियों में सज्जनता नहीं है वो अलग मेटर है आपके परिवार में आपके पाप कर्म के उदे से दुर्जनों का सयोग है वो अलग मेटर है लेकिन फिर भी इस जगत से सज्जनता का अभाव कभी नहीं हो सकता जगत में सज्जन लोग तो हैं और रहेंगे देखो क्या के रहें यही बात यहां कहना चाहरा है विदो श्लूक ही नहीं पड़ा पने संसार में सज्जनता शाश्वत है देखें के मपी सोजन्यम नोचे लोग कर खुदो भवेत निश्च ऐसे सब के हित के लिए ही है उठों की उत्पत्ती जिसमें ऐसे सज्जन पुरुश कहीं कहीं पर विद्यमान ही हैं कहीं कहीं पर तो होंगे, कई में मिल जाएंगे आपको सज्जन पुरुष, सर्वत्र तो नहीं है, साधु सज्जन पुरुष सभी जगे तो नहीं है, लेकिन हैं, दुनिया से सज्जनों का अंत नहीं हो सकता, कितने भी दुरुजन हावी हो जावे, कितना भी कलकी का काल क्योंने आजावे, कितने भी बड़ा से बड़ा संकट की परिस्टितियां क्योंने आजावे, मा मारी, रोग, दुर्विक्ष, समझे लो, आप ऐसा प्रले काल आ गया, जिसका ऐसे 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 लोग हो गए, जो नर संहार करने वाले हो, इनसानों को जानवरों की तरह कुशल देने वाले हो, ऐसी परिस्टितियों में भी कहीं ने कहीं सज्जन दा लोगों के इरदे में होती ही है, देखो, कौन है सज्जन, उसकी भी परिवाश्य बतला दी, निश्चे से सब के हित के लिए ही हैं गुण की उत्पत्ती जिन में, सब के भले के लिए ही जिनके अरदे में गुण की उत्पत्ती है ऐसे सज्जन पुरुष कहीं कहीं पर विद्यमान ही हैं कहीं कहीं पर रेदी ही हैं वे सज्जन पुरुष यदि कहीं पर कुछ भी सज्जनता ना हो तो फिर संसारी कैसे चलेगा लोक है कुट है ववेत संसार नहीं चले अरे भई आप क्या कहना चाहते हो इस संसार से यदि सज्जनता चले गई तो फिर दुनिया कैसे चलेगी आप गंभीरता से विचार करो सज्जन वने साधु पुरुष नहीं होंगे तो मोक्ष मार्ग कैसे होगा मोक्ष मार्ग नहीं होगा तो मोक्ष कैसे होगा तो मोक्ष भी नहीं मोक्ष मार्ग भी नहीं ऐसा तो कभी नहीं हो सकता इस धरातल पर इस मद्य लोक में मनुष्य गती के जीवों में साथ सो करोड सम्मेक दरश्टी तो रहते हैं ये सम्मेक द्रश्टियों की संख्या है, चासरत गुनस्तान वरतियों की, 13 करोड़ पंचम गुनस्तान वरतियों की संख्या बनी रहेगी, 700 करोड़ चोथे गुनस्तान वाले, 13 करोड़ पांचमे गुनस्तान वाले, तो ये सब सज्जन ही तो हैं, तो सज्जन क्यों नहीं हो विद्ध्यमान रहेगी हमारे आसपास हो चाहे ना हूं यदि सज्जन न रहेंगे तो संसार केसे चलेगा देखिए सरलार्थ संसार में सभी हितकारी गुणों से युक्त सज्जन पुरुष कहींने कहीं अवश्य होते ही हैं क्योंकि जगत में कहीं पर कुछ भी सज्जनता ना हो ऐसा होता ही नहीं है देखो एक और बात समझना है इसमें कोई व्यक्ति कितना भी दुर्जन हो उसमें भी सज्जनता के आईश मौजूद है कितना भी कुरूर से कुरूर व्यक्ति क्यों नहीं हो तो भी उसमें कहीं न कहीं किसी अंश में सज्जनता के अव्यव होंगे ही होंगे अंश मात्री ही सही यदि संसार में कहीं सज्जनता ने रहेगी तो सज्जनों की सत्ता भी नहीं रहेगी झाल झाल झाल